हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लंबाई में और काफ़ी थिक फिंगर्स यहाँ पे नज़र आ रही हैं। ख़ासतौर पर इनकी तर्जनी यानी इंडेक्स फिंगर की बात की जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लेंथ में यह फिंगर नज़र आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहेंगी। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति काफ़ी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को काफ़ी अच्छी विजडम भी देता है। अगर हम बात करें इनकी शनि की फिंगर की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत ही अच्छी लेंथ में यह फिंगर नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव काफ़ी हार्ड वर्किंग होते हैं। एक डिसिप्लिन्ड टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। और अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो यह आपको हल्का सा इनकी इंडेक्स फिंगर के मुकाबले थोड़ी शॉर्ट नजर आएगी, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट है और हाई सेट है ये फिंगर, जिस वजह से एक अच्छा सोशल सर्कल इनका रहने वाला है और काफ़ी क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक एंड क्रिएटिव क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो, अच्छी लंबाई में हो। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो मरकरी फिंगर है बहुत अच्छी लेंथ में, भले ही यह हल्की सी लो सेट भी आपको नजर आएगी। यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और इनकी गुरु फिंगर तीनों ही तीनों काफी अच्छी लंबाई, काफी हाई सेट हैं, काफी ऊपर से शुरू होती हुई नजर आ रही हैं, अच्छी लेंथ में है। जबकि इनकी जो मरकरी फिंगर है लंबाई में काफी अच्छी है, क्योंकि यह फिंगर आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है इसको भी क्रॉस करती हुई यहाँ तक पहुंच रही है। इस वजह से इस फिंगर की लेंथ में कोई कमी नहीं है, लेकिन थोड़ी सी लो सेट होने की वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है।
लेकिन इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी अच्छा रहेगा, काफी स्ट्रॉन्ग कैलकुलेशंस ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती हैं। सभी फिंगर्स में कुछ हल्के गैप आप देख पाएंगे। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाता है। इस तरह के गैप्स अगर सभी फिंगर्स में मौजूद हों तो ऐसे व्यक्ति थोड़े से जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं, थोड़ी सी रिबिलियन टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। लेकिन ऐसे नेटिव जिनकी सभी फिंगर्स में हल्के हल्के गैप हों, जिस काम को करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं, कुछ इस तरह का स्वभाव फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप नेटिव को देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी, मिडल और लोअर फैलेंजेस के ऊपर। इस तरह की रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहेगा, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर इनके गुरु माउंट को देखा जाए तो काफी उभरा हुआ आप देख सकते हैं। इनका जो बृहस्पति माउंट का एरिया है आपको काफी उठा हुआ नजर आएगा। इस माउंट का प्रोमिनेंट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी आध्यात्मिक टाइप का रहेगा। ऐसे व्यक्ति धर्म कर्म के काम करने वाले होते हैं। खास तौर पर मिडिल एज के बाद ऐसे व्यक्ति की रुचि स्पिरिचुअलिटी की तरफ काफी अधिक हो सकती है। इस माउंट का प्रोमिनेंट होना नेटिव की नॉलेज और विजडम को भी काफी हद तक एनहांस करता है। और आप यहां पर देखेंगे इनके अंगूठे के ऊपर यहां पर आपको एक बुद्धाजाई का चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। एक प्रोमिनेंट जुपिटर माउंट के साथ साथ अगर इस एरिया में आपको इस तरह का बुद्धाजाई का चिन्ह भी नजर आए तो ऐसे नेटिव की सिक्स सेंस भी काफी स्ट्रांग होती है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बाखूबी हो सकता है। ऐसे व्यक्ति कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो या अपने किसी रिलेटिव या फ्रेंड के साथ होने वाला हो, उसके बारे में पहले से ही आभास कर लेते हैं। इस तरह के फल हमें बुद्धाजाई का चिन्ह हथेली पर देता है। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की तो आप देख सकते हैं शनि का एरिया दबता हुआ नजर आएगा हल्का सा अंदर की तरफ, जिस वजह से जीवन में काफी उतार चढ़ाव भी रहते हैं, काफी संघर्ष का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि इनके हाथ में एक लंबी भाग्य रेखा आप देख पाएंगे, बिल्कुल इनकी चंद्र पर्वत के बिल्कुल नीचे से शुरू होती हुई यह फेट लाइन आपको कुछ इस तरह से नजर आएगी, जो शुरुआत में काफी स्ट्रांग है, लेकिन आगे चलकर यह रेखा कुछ ओवरलैपिंग्स भी इंडिकेट कर रही है। कुछ इस तरह की ओवरलैपिंग्स आप देख पाएंगे। इस तरह की ओवरलैपिंग्स का होना इंडिकेट करता है कि जीवन में समय समय पर काफी उतार चढ़ाव भी रहते हैं। ऐसे व्यक्ति को अप्स एंड डाउन्स का सामना अधिक करना पड़ता है, लेकिन एक लंबी भाग्य रेखा का हाथ में होना नेटिव को काफी लकी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में काफी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं।
फेट लाइन के स्ट्रांग होने के साथ साथ आप देख सकते हैं इनके हाथ में काफ़ी अच्छा एक Money Triangle बनता हुआ। Money Triangle का हाथ में बनना नेटिव को काफ़ी लकी बनाता है, लेकिन यहाँ पर हल्की सी भाग्य रेखा में ओवरलैपिंग होने की वजह से समय समय पर कुछ धन का नुकसान होने की संभावनाएँ भी रहती हैं। आप देख सकते हैं यह जो रेखा है यह भाग्य रेखा है और इसमें आपको यहाँ पर एक ओवरलैपिंग नजर आएगी, जिस वजह से थोड़ा सा Money Triangle खुला हुआ है। और यह जो रेखा है इसको हम मरकरी लाइन कहते हैं। यह जो रेखा है इसको कहा जाता है माइंड की लाइन। तीनों रेखाएं अगर आपस में बिल्कुल कनेक्ट हो जाएं, एक दूसरे को टच कर लें, तो यह ट्रायंगल जो बनता है इसको हम बहुत ही लकी ट्रायंगल मानते हैं। इस ट्रायंगल को Money Triangle का नाम दिया जाता है। ऐसा ट्रायंगल होने से नेटिव अपने जीवन में काफी अच्छा धन संचय कर पाने में कामयाब रहता है। चलिए आगे देखते हैं इनके हाथ में इनका जो सूर्य माउंट है, सूर्य माउंट की स्थिति किस तरह से है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इनका बृहस्पति माउंट सबसे स्ट्रांग है, लेकिन सूर्य और शनि के जो एरिया हैं हल्के से दबते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ इनके सूर्य और शनि पर्वत के ऊपर आपको अधूरा Girdle of Venus बनता हुआ भी नजर आएगा। यह जो एरिया है यह सूर्य का एरिया कहलाता है और यह अंदर की तरफ दब रहा है, जिस वजह से यश में कमी रह सकती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से यह एक जो इनकी हार्ट लाइन से बनने वाला विष्णु सिंबल है, उसी के एक ब्रांच के माध्यम से एक अधूरा Girdle of Venus आपको बनता हुआ नजर आएगा। कुछ इस तरह से बीच में से थोड़ा सा खुला हुआ एरिया आप देख पाएंगे। इस तरह का Girdle of Venus अगर हाथ में बन रहा हो तो नेटिव की रुचि एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में रह सकती है और ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी स्ट्रॉन्ग क्रिएटिव क्वालिटीज और आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहती हैं। लेकिन इस जो यह Girdle of Venus है इसका ब्रोकन होना और खुला हुआ होना नेटिव को मूडी स्वभाव का भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति को मूड स्विंग की दिक्कत का सामना भी करना पड़ सकता है। अगर हम सूर्य रेखा की बात करें तो हाथ में सूर्य रेखा मौजूद है। सूर्य रेखा का हाथ में होना नेटिव को एक अच्छी पहचान दिलवाने में हेल्प करता है। आप देख सकते हैं यहां से लगभग शुरू होने वाली रेखा इनके हाथ में और यहां पर आकर यह रेखा एक से अधिक शाखाओं में बढ़ती हुई, जिस वजह से थोड़ी फोकस में कमी रह सकती है। ऐसे व्यक्ति एक ही समय पर कई काम करने वाले होते हैं, एक मल्टीटास्किंग टाइप की पर्सनैलिटी रहती है, लेकिन किसी भी एक विषय के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस ऐसे नेटिव का नहीं रह पाता जब एक से अधिक सूर्य रेखाएं इस तरह से सूर्य पर्वत के ऊपर नजर आए। बात करते हैं इनके मरकरी की। आप देख सकते हैं मरकरी का एरिया हल्का सा लो सेट है, लेकिन साथ ही साथ यह माउंट आपको काफी उठा हुआ भी नजर आएगा। इस माउंट का उभरा हुआ होना नेटिव के स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन को भी दर्शाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके हाथ में मरकरी लाइन मौजूद है, लेकिन यह बीच बीच में से काफी सारी ब्रोकन स्थिति में नजर आ रही है। कुछ इस तरह की ओवरलैपिंग इस रेखा में होती हुई, जिस वजह से नेटिव को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि इसे हम हेल्थ लाइन के तौर पर भी देखते हैं।
साथ ही साथ इस तरह की ब्रोकन रेखा होने से नेटिव को शेयर मार्केट जैसी चीज़ें, क्रिप्टो करेंसीज जैसी चीज़ों से थोड़ा सा संभल कर रहना चाहिए, क्योंकि अगर यह रेखा ब्रोकन हो तो इस इस तरह की चीज़ों से अप्स एंड डाउन्स होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। ओवरऑल इनके कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर रहने वाले हैं, क्योंकि मरकरी फिंगर और मरकरी का माउंट का एरिया काफ़ी स्ट्रांग है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को। अब देख सकते हैं हार्ट लाइन कुछ इस तरह से हल्की सी ओवरलैपिंग के साथ आगे बढ़ती हुई, कुछ इस तरह से यह रेखा एक शिफ्ट लेती हुई और अंत में चलकर यहाँ पर आपको एक विष्णु सिंबल बनता हुआ भी नजर आएगा। इस तरह का विष्णु चिन्ह अगर हथेली पर बन रहा हो तो यह नेटिव को काफी भाग्यशाली बनाता है। अगर ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो जीवन में काफी अच्छी तरक्की की संभावनाएँ रहती हैं। लेकिन जिन लोगों के हाथ पर यह विष्णु चिन्ह हो और ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो लाइफ में दिक्कतें आ सकती हैं और काफी लॉस भी व्यक्ति को हो सकता है अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर धन कमाने की कोशिश करने लगे। अब देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है उसमें कुछ ओवरलैपिंग यहाँ पे होती हुई, जिस वजह से लेटर एज में चलकर कुछ ना कुछ दिक्कतें, जो ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स हैं, हार्ट से संबंधित कुछ दिक्कतें नेटिव को परेशान कर सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, आप यहाँ पर देखेंगे माइंड लाइन काफ़ी अच्छी लंबाई में और बिल्कुल स्ट्रेट है। इस तरह की माइंड लाइन का होना नेटिव को काफ़ी अच्छी मेमोरी देता है। ऐसे व्यक्ति का माइंड काफ़ी शार्प रहता है और इन्हीं वजहों से ऐसा व्यक्ति काफ़ी अच्छा धन कमा पाने में कामयाब हो पाता है। अगर हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें, आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी लंबाई में लाइफ लाइन नजर आ रही है और लाइफ लाइन के लास्ट में बहुत ही बारीक रेखाओं से एक फिश जैसी आकृति बनती हुई भी नजर आ रही है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा, कुछ इस एरिया में बहुत ही हल्की रेखाओं से आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की शेप बनती हुई। इस तरह का चिन्ह अगर हथेली में केतु पर्वत पर बनता है तो यह व्यक्ति को काफी लकी बनाता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव को लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका मिलता है और जीवन में कई बार सडन वेल्थ गेन्स भी होते हैं, अचानक धन लाभ ऐसी रेखाओं की वजह से होने की संभावनाएं रहती हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन लेंथ में काफी अच्छी है, जिस वजह से नेटिव की जो एज है काफी लंबी रहती है। ऐसी लंबी लाइफ लाइन का होना दर्शाता है कि नेटिव लगभग 75 से 80 के आसपास की एज को एंजॉय कर सकता है। वीनस माउंट की बात की जाए, आप यहाँ पर देखेंगे वीनस का जो एरिया है काफी उठा हुआ है, जिस वजह से हर तरह की सुख सुविधाएं जीवन में रहती हैं। लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको कुछ बारीक रेखाएं भी नजर आएंगी। कुछ इस तरह की आड़ी रेखाओं का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को अपने जीवन में मैरिड लाइफ के थ्रू कुछ दिक्कतें आ सकती हैं और यह रेखाएं होने से फैमिली की तरफ से कुछ चिंताएं, कुछ वरीज रह सकती हैं। यानी हम वरी लाइंस कहते हैं, जो खास तौर पर हमारी हमारे लव रिलेशनशिप्स को और हमारी मैरिड लाइफ को इफेक्ट करता है।
अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की, तो चंद्र का एरिया काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव की मेंटल स्टेबिलिटी काफ़ी बेहतर रहती है। यहाँ से आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ उठने वाली रेखा अगर सीधा शनि पर्वत की तरफ बढ़ती है तो नेटिव को विदेश से लाभ हो सकता है, किसी ऐसे काम में ऐसा व्यक्ति इन्वॉल्व हो सकता है जो फॉरेन से जुड़ा हुआ हो, या विदेश जाकर भी धन कमाने की संभावनाएं काफ़ी प्रबल रहती हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ आड़ी रेखाएं होने से माइनर एंग्जाइटी की दिक्कत भी रहती है, लेकिन कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर हमें नजर नहीं आ रही। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।